So hello everyone, once again welcome to our YouTube channel nursing education. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वल्लभ भाई पटेल चेस्ट इंस्टीट्यूट की ओर से नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की वैकेंसी है दोस्तों। और यहाँ पर जो वैकेंसी है बिल्कुल गवर्नमेंट की परमानेंट वैकेंसी रहने वाली हैं। दोस्तों ऑल इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सारी इन्फॉर्मेशन जैसे कि आपको कैसे फॉर्म भरना है, किस तरीके की जो लास्ट डेट है और जो है सारी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, सारे आपके जो डाउट्स है वो इस वीडियो में हम क्लियर करेंगे। वीडियो के अंत तक आप ज़रूर बने रहें और साथ ही साथ इस चैनल पर आप फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और पास में आ रहे बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारे आने वाले हर वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे जैसे ही हम वीडियो अपलोड करें। तो दोस्तों ऑल इंडिया की न्यूज़ है, नर्सिंग से रिलेटेड हो या फिर पैरामेडिकल से रिलेटेड हो, सभी यहाँ पर सबसे पहले आपकी इस Nursing Education आपके ही परिवार में सबसे पहले हम पहुँचाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों वैकेंसी की बात करेंगे, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए। आर एस यहाँ पर दे रखा है पाँच सौ रुपये आपकी फ़ीस रहने वाली है जनरल और ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस के कैंडिडेट के लिए। एस सी एस टी और पी डब्ल्यू बी डी का कैंडिडेट के लिए किसी भी प्रकार की यहाँ पर फीस नहीं है, या फिर वुमेन कैंडिडेट के लिए। सारी चीज़ें यहाँ पर दे रखी हैं, क्या क्या पोस्ट है, सारी चीज़ें हम बात करेंगे वीडियो में दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं आप वल्लभ भाई पटेल चेस्ट इंस्टीट्यूट के न्यू दिल्ली की ओर से जो वैकेंसी है, या फिर डिप्टी जो है डिप्टी रजिस्ट्रार की वैकेंसी है। अपन डायरेक्ट बात करेंगे नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की वैकेंसी। तो यहाँ पर अनरिजर्व कैटेगरी एक पोस्ट रहने वाली है, पे लेवल ग्यारह के अकॉर्डिंग आपकी सैलरी मिलेगी। पैंतीस ईयर तक कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। मास्टर डिग्री इन नर्सिंग और MSc degree in nursing from a recognise university और इक्विवेलेंट, ठीक है, एमएससी नर्सिंग है तो अप्लाई कर सकते हैं। शुड बी रजिस्टर्ड नर्स, जो आपका किसी भी स्टेट नर्सिंग काउंसिल से रजिस्टर्ड होना चाहिए। Three year experience in nursing in a hospital या फिर नर्सिंग होम का होना चाहिए। तो यदि ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप रखते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई के लिए इन्होंने बताया कि एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ है उसके विद इन थर्टी डे के अंदर अंदर आपको अप्लाई करना है। ये सारी चीज़ें हैं, नीचे एक फॉर्मेट दे रखा है, उस फॉर्मेट को आपको कम्प्लीटली फिल करना है, देन स्पीड पोस्ट करना होगा। ऑफिशियल साइट ये है, आप इस PDF को प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से ये सारी चीज़ें आपको अवेलेबल हो जाएगी। दोस्तों यहाँ पर जो है पाँच सौ रुपये नॉन रिफंडेबल जो है डी डी होगी, डिमांड ड्राफ्ट, ठीक है, वो बनाना है आपको किस नाम से, वो सारी चीज़ें यहाँ पर दे रखी है, आप देख सकते हैं।
नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों यहाँ पर अपन ये जो है एप्लीकेशन फॉर्म भर के कम्प्लीटली फॉर्मेट आपके सामने दिख रहा है, इस फॉर्मेट को आपको भरना है। और जब एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ आई है उसके 30 दिन के अंदर अंदर, मतलब कि एक महीने के अंदर अंदर इसको फॉर्म को भरना है। यहाँ पर सारी चीज़ें दे रखी है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों एम्प्लॉयमेंट जो है 6 से 12 मार्च का ये न्यूज़पेपर में आई है, तो आप लगभग मान सकते हैं अप्रैल के फर्स्ट वीक तक आपके जो फॉर्म है वो यहाँ पर आप सेंड कर सकते हैं। कैसी लगी हमारी ये इन्फॉर्मेशन आप लोग ज़रूर बताइए, कैसी लगती है हमारी ये हर एक वीडियोस, अच्छी लगती हैं तो Like👍 करें और वीडियो को Share करें। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं और किसी एक ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए सभी फ्रेंड्स स्वस्थ रहें, मस्त रहें। Thank you friends.